आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, PHYSICS और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Hello guys, इस वीडियो में क्वेश्चन देखेंगे जो कि बेस्ड है यंग्स डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट पे। क्वेश्चन में क्या बोला है, fringe width of 6 mm was produced by two slit separated by 1 mm apart. The screen is 10 metre away, the wavelength of light used is x nanometre. ठीक है, तो ये x नैनोमीटर में दिया है, हमें x की वैल्यू फाइंड करनी है नियरेस्ट इंटीजर। तो देखो, मतलब सपोज अगर हम वाई डी एस सी की बात करें तो ये हमारे पास कुछ इस तरह का अपैरेटस होता है। यहाँ पे दो स्लिट होती हैं, ठीक है, यहाँ एक सोर्स होता है, सोर्स से लाइट आती है, समझ गए, और यहाँ पे एक स्क्रीन होती है। ये हमारे पास क्या होती है, स्क्रीन। अब लाइट सोर्सेज से आती है, ठीक है, और यहाँ इस स्क्रीन पे इंटरफेयर करती है। तो यहाँ पे क्या होता है, हमारे पास डार्क और ब्राइट फ्रिंजेस बनते हैं, समझ गए। मान लो यहाँ से सपोज लाइट आई और किसी पॉइंट पे यहाँ पे मान लेते हैं कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस, सपोज मान लो यहाँ ब्राइट फ्रिंज बना तो यहाँ डार्क फ्रिंज बनेगा, ठीक है। और सेंटर पे ध्यान रखना हमेशा इंटरफेरेंस के केस में वाई डी एस सी में सेंटर पे ब्राइट बनता है, ठीक है। तो यहाँ कहीं ब्राइट बनेगा, फिर इधर जो है वो डार्क बनेगा, फिर यहाँ ब्राइट, फिर डार्क, ऐसे फ्रिंजेस बनेंगे। तो हमसे क्या पूछा है, ये जो डार्क, सिर्फ किसी डार्क या फिर सिर्फ किसी ब्राइट फ्रिंज की जो फ्रिंज विड्थ है वो हमें दे रखी है। कितनी दे रखी है, फ्रिंज विड्थ 6 मिलीमीटर, यानी इसे लिख सकते हैं हम सिक्स इंटू टेन की पावर माइनस थ्री मीटर, ठीक है। फ्रिंज विड्थ क्या होती है, किसी भी जो डार्क फ्रिंज की विड्थ होती है या फिर ब्राइट फ्रिंज की, ठीक है, या फिर ऐसे भी डिफाइन करते हैं कि कंजिक्यूटिव ब्राइट फ्रिंजेस के बीच का डिस्टेंस या कंजिक्यूटिव डार्क फ्रिंजेस के बीच का डिस्टेंस, ठीक है। और जो ये हमें दे रखा है 10 मीटर अवे जो स्क्रीन है, ये हमें ये वाला डिस्टेंस दे रखा है 10 मीटर, तो हमें यहाँ कैपिटल डी दे रखा है 10 मीटर और two slits are separated by 1 M M. तो ये जो स्लिट्स है ना दोनों, इनके बीच का डिस्टेंस हमें दे रखा है 1 एम एम। सपोज इसे स्मॉल डी से डिनोट कर लेते हैं 1 एम एम। अब इस क्वेश्चन को करने से पहले मतलब हमें फॉर्मूला पता होना चाहिए कि जो बीटा का फॉर्मूला होता है यानी फ्रिंज विड्थ का, वो होता है lambda D upon small D, ठीक है। तो यहाँ कुछ नहीं, हमें सिर्फ वैल्यू पुट करनी है, है ना। तो बीटा हमें, सॉरी बीटा कितना दे रखा है, सिक्स इंटू टेन की पावर माइनस थ्री, लैम्डा की वैल्यू हमें निकालनी है और कैपिटल डी कितना है 10 मीटर, और डी कितना है वन एम एम, जिसे हम लिख सकते हैं टेन की पावर माइनस थ्री मीटर, ठीक है। तो यहाँ टेन की पावर माइनस थ्री मीटर लिख देते हैं। अब लैम्डा हमें कैलकुलेट करना है, तो यहाँ से लैम्डा इज इक्वल टू क्या आ जाएगा, देखो टेन की पावर माइनस थ्री और माइनस थ्री, तो ये हो जाएगा टेन की power minus six divided by ten. तो इसे हम ऐसे लिख सकते हैं zero point six into ten की पावर माइनस सिक्स मीटर। पर ध्यान रखना हमें आंसर जो है नैनोमीटर में देना है, है ना, एक्स की वैल्यू फाइंड करने के लिए। तो हम क्या करते हैं, इसे टेन की पावर थ्री से मल्टीप्लाई और डिवाइड कर दो सपोज, तो ये हो जाएगा हमारे पास ज़ीरो पॉइंट सिक्स इंटू टेन की पावर माइनस सिक्स। क्या करते हैं, टेन की पावर थ्री से मल्टीप्लाई टेन की पावर थ्री से डिवाइड। तो ये जो हम मल्टीप्लाई कर रहे हैं इसकी वजह से ये हो जाएगा सिक्स हंड्रेड, और ये जो हमने डिवाइड किया ये ऊपर जाके क्या हो जाएगा टेन की पावर माइनस नाइन मीटर। तो ये हमारे पास लैम्डा आ गया मीटर में। अब टेन की पावर माइनस नाइन क्या होता है, नैनोमीटर, तो इसे हम लिख सकते हैं सिक्स हंड्रेड नैनोमीटर। ये हमारे पास वेवलेंथ आ गई। अगर हम क्वेश्चन से कंपेयर करेंगे तो एक्स नैनोमीटर, तो एक्स की यहाँ से वैल्यू हमारे पास क्या आ जाएगी सिक्स हंड्रेड, ठीक है। तो हमारा फाइनल फाइनल आंसर क्या हो जाएगा, x is equal to six hundred. Thank you guys for watching this video.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।